एक दिलेर गंज हत्या कांड है उसमें भी आपका नाम जोड़ा जाता है कि जुलाई 1905 में हमारा कोई नाम नहीं है हमारा नाम बिल्कुल नहीं है तो इसलिए on record पूछ रहा हूं जा कि आपका पक्ष आ जाए जुलाई 1995 बीस घरों को आग लगी फायर ब्रिगेड गही लेकि वो हमने नहीं पढ़ा लेकिन एक युवक ने कहा कि हमने राजा भाईया को लगान देने से मना कर दिया बदले में गाड़ी में बांद के पूरे गाउं में घुमाया गया ताकि उनकी ताकत का बयान किया जा सके और उसके बाद ये कांड हुआ क्या है दिलेर गंज हत्या क लड़कियों की डेड बॉड़ी मिली गोलिया लगी हुई थी और भी सब बाते आई बताईए दिलेर गंज गाउं जहां हम लोग बैठे हैं यहां से पांच किलो मिटर दूर होगा या छे किलो मिटर होगा यह अलग बात है कि हम और आप एक टॉक शो में बैठे हुए हैं और आप कहें तो हो सकता है आपके लिए संबह हो या आप न जाना चाहे है अलग बात है लेकिन हम चाहेंगे कि आपके रास्ते में पढ़ता है ज़रा कि एरदगेर कि शायद ये दो जून वो था ये छे जून था या इसे कुछ या पांच जून की घटना है तो समय हर विदायक लखनों में था यहां कोई नहीं जून की घटना है नहीं जून की है तो यह जून का है तब यह माली जी की जून की है उसी किसम उसी समय जून की बा उसमें जो विटनिस था, उसको दूसरे पक्ष ने ले जा करके, काट करके हत्या करी, एक पक्ष उसके बचाव में आ गया, मृतक का नाम इसमें छेदी लाल मौर रहा, वो प्रधान थे, और घरों को आग लगाय गई, कई महिलाएं उसमें डूबने से मृत्य हुई है, गंगा जी में, और ये बहुत दुखर्द एक हमारे चेतर का वो रहा, उस समय मॉबाइल फॉन तो छोड़ दीजिए, उस समय STD भी नहीं हुआ कर वो डायल वाला फॉन हुआ करता था, बड़ी मुश्किल थी जो है, तो जब हमको सूचना मिली तो हम लखनों में थे, माया व थिती है मुकदमे कि ये तो हम नहीं बता सकते हैं, लेकिन उस सेतिस आरोपी बरी हो गए, नौ के नौ गवाह पलट गए, ये हो सकता है, बहुत ज़्यादा क्योंकि वो हमारे लिए दुखा दे लिए कि हमारे चेतर में घटना और हमारे चेतर में कभी डंगा या इस तरह क घटना नहीं हुई है, और जब भी हुई है तो अगर तनाव भी बढ़ा है तो हमने उसको सबसाइट करने के लिए ही पूरा प्रयास किया है, आप क्या रहे हैं रगराज प्रताब जी कि आपने प्रयास किया है, कुंडा का हतिगवा थाना छेतर, बलीपुर गाओं, सबसे ज़्यादा सवाल इसी पर आए, जिया उलहक पर, जिया उलहक सीयो थे, पुलिस में ये पीपेस आफिसर्स की रैंक होती है, ठाने के उपर की, सर्कल आफिसर की, नन्ये सिंग यादव और नन्ये यादव ने बबलू पांडे से जमीन खरी दी, फिर उनका कामता पाल से विवाद हो गया, उस विवाद के बाद नन्ये यादव प्रिधान की घोली मार कर हत्या हुई, उसके बाद भीड हिंसक हुई, और वहाँ पर पुलिस वाले पहुँचे, ठाना प्रिभारी, सीयो वगेरा, उसी गाओं के 35 साल के गुड़ू सिंग है, ड्राइवर हैं तब नहीं थे, उसके पहले थे, अच्छा, तो लोगों ने कहा कि ये रहुराज प्रिताब के खास आदमी है, गुड़ू सिंग, उन्हों पर भी इल्जाम लगे और सीयो की पत्नी जो है, उन्होंने बाकाइदा नामज़र अपायार करवाई, और ये भी है कि जब मैं आप सबसे पहले तो आपको हृदा इसे धन्यवाद कि आपने ये विशे उठाया, वाकई धन्यवाद दे रहे हैं आपको, विवाद के कारण प्रधान की हत्या हुई, पुलिस ने प्रधान को ले जाया गया हॉस्पिटल, हॉस्पिटल में अम्रित घोर्षित किया गया, वहां से पुलिस को पी-अम के लिए ले जाना चाहिए था, लेकिन हॉस्पिटल से वो गाड़ी प्रधान जी के शव को ले करके गाउं वापस आ गई, तब पुलिस को याद आया कि इनको तो पी-अम के लिए पुस्टॉम के लिए जाना था, इस विशे में काफी घंटों बीद इधार आक्रोश बढ़ा था और चूंकि एक खिमवदंती एक यह सब कुंडा में पत्ता भी हिलता है तो बिनाराजा भीया के नहीं आई यह हो यह सब डायलोग सुनने में मतलब जो फिल्मी डायलोग से प्रभावित पत्रकार होते हैं वो भले कहें तो कुंडा में जो भी हो इधर गाउवाले आक्रोश थे गाउवालों ने पुलिस पार्टी पे हमला कर दिया ठीक जब पुलिस पार्टी पे हमला किया तो पुलिस पार्टी उसमें तीन चार लोग थे वो भागए अब एक गली समझ लीजे जिसमें आगे-एगे सी-ओ और अंस्पेक्टर और दो त पीछे रह जाएगा, ठीक, भागे, पब्लिक ने दोड़ाया, और बंदूग से उन पे सीओं पे वार किया, बंदूग के कुंदे से, बट से, वो बंदूग भरी हुई थी, जिसने वार किया, उसके पेट में गोली लगी, नन्ने का भाई सुरेश या तो, जिसने वार किया, उसके पेट में गोली लगी, पीछे से नन्ने का लड़का, जो और अभ्यूग थी, वो आए, उसने बंदूग देखी, लास देखी, और सीओं को देखा, पहली बात तो ये भी जाएगा, हमको ये भी नहीं लगता है, कि उस समय कोई जान दा हो, कि ये सीओं है, कि सिपाही है, शायद ही कोई जान दा हो, अचा कह, वहाँ पे, कम से कम रहे होंगे, वहाँ पर भीड तो बहुत थी, लेकिन उस गली करें 20 प्रत्यक्ष दर्शी तो जावशे रहे होंगे, उनके सामने गोली मारी लिए, हम ये भी कह रहे हैं कि मॉब फ्रेंजी का केस है, ये पूर न सियो जिया उलहक की हत्या का कोई भी F.I.R. हमारे उपर नहीं है, हम नामजद नहीं है उस पे, और रीटियल बता दे रहे हैं उस पे, F.I.R. का फुल फॉर्म होता है, फर्स्ट इंफॉमेशन रिपोर्ट, जी, S.I.R. नहीं हो, सेकेंड इंफॉमेशन रिपोर्ट नाम की जी, अरणब जी के उपर, जब वो सुप्रीम कोर्ट गए, F.I.R. पर F.I.R. होने लगी, सोनिया जी पर टिपड़ी के विशह में लेकर के, सुप्रीम कोर्ट के एकदम स्पाट रूलिंग थी, कि बाकी सारे F.I.R. कुष्ट कर दिये जा, F.I.R. एक ही होता है, और कोई उ दान सभा के आगे, कारवाई में आज भी दर्ध है, हमने स्वैम इस केस की C.B.I. मांग की, क्योंकि हम जानते थे, कि सरकार में हम मंत्री हैं, प्रदेश की एजंसी अगर जाच करेगी तो पक्षपात कारोप लगेगा, केंदर में कॉंग्रेस सरकार थी, 2013 की ये घटना है, हमने स्वैम किया, बलकि कुछ दली नेताओं ने इसका विरोध भी किया, कि C.B.I. क्यों है, लोकल पुलिस जाच करें हम कहने हैं, लोकल पुलिस नहीं, भारत की सरवोच जाच संस्था C.B.I. है, और शायद ही कभी कोई ऐसा, वो हो कि, हलाकि हम टेक्निकली आरोपी नहीं हैं, लेकिन फिर भी हम यह मांग कर रहे हैं कि इस परकरण की C.B.I. जाच होनी चाहिए, C.B.I. ने जाच करी, और अपना परणाम, हो सकता है कुछ टेक्निकी खामियों के कारण, उसको जाच को सुईकार करने वो हो, तो हम तभी हमने कहा था कि हम हर जाच फेस करने को तैय बिलकुल और आगे भी तैया है, रहुराज प्रताब जी आपने कहा कि F.I.R. में आपका नाम नहीं था, ऐसो थे, मनोश शुकला, उन्होंने F.I.R. की तेहां दिकावां के, पर इसके कुछ दिन बाद, DSP जिया उलहक की पत्नी परवीन आजाद, वो तहरीर देती है, दोम, शंकर, शिवास्तव, कुंडा के जिला, पंचात, ध्यष, गुल्शन, यादव, रोहित सिंग और गुड्डू सिंग पर लूट, बलवा और हत्या का मुकदमा दर्ज किया जाए, ऐसी तहरीर. जी, बिलकुल जी. पहले बाद तो कोई लूट नहीं हुई? जी. हमारे देश का कानूने उसी के तहत ही कारवाई हो सकती है, उसके अलावा नहीं है. जब हमने कहा कि एफ आई आर में हमारा नाम नहीं है, उन्हों ने जो हमारा और और जिनके लोगों का अपने नाम लिया कुछ दिया, उनके इस तहरीर को सी बी आई ने जाचा, इन बिंद हो आज जेल में है, जिन्होंने हत्या करी, वो आज जेल में है, ये स्तहरीर में एक नाम आया, गुल्शन यादव, समाजवादी पार्टी से कंडिडेट है, हाँ सुनते हैं कि घोटना हुई, जी, दुरुस सुना आपने, आपके खिलाफ चुनाव लड़ रहे हैं, लोगत बहुत से लोग लड़ते हैं, तो क्या हुआ ये दोस्ती राजनेतिक रंजिश में कैसे बदल गई, पहली बार तो दोस्ती वाली को नहीं है, लेकिन हाँ, ठीक है, जिसको जिस पार्टी से चुनाव लड़ना हो, उसमें हम क्यों नो कहें किसी को, गुल्शन यादव को रा कांतरिक धंग से चुनाव लड़ागी जीता है, और जिला पंचा है तो ध्यक्षी नहीं चाहिए बलाग परमुख हो, आएंगे उस पर भी आएंगे, उस पर जीते हैं, ये जनता का स्नेह रहता है, जन्समर्थन है तो है.